Welcome dear friends, आज हम डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में insulators, cables, wires and electrical accessories के बारे में इनसे रिलेटेड कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे जो एग्जाम के पर्पस में मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सो, हम लेट्स बिगिन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, घरों में किस प्रकार की विद्युत का प्रयोग किया जाता है? Option A AC, option B DC, option C AC एवं डीसी दोनों, ऑप्शन डी उपरोक्त में से सभी सत्य है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। घरों में किस प्रकार की विद्युत का प्रयोग किया जाता है? एसी टाइप का, एसी टाइप का घरों में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, थ्री फेज के लिए वोल्टेज कितना रखा जाता है? Option A hundred upon one forty volt, option B two twenty upon two hundred volt, option C two hundred upon three hundred volt, option D four hundred upon four forty volt. तो थ्री फेज सिस्टम में हमें पता है थ्री फेज में आर वाई बी तीन फेस होते हैं और ये तीनों फेस के लिए किसी भी फेस में हम देखेंगे तो कितना रखा जाता है, इसका आंसर कोई बताएगा? इसका राइट आंसर है चार सौ वन चार सौ चालीस वोल्ट। तो four forty volt three phase के लिए डिज़ाइन किया जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी चार सौ चालीस वोल्ट, चार सौ अपन चार सौ चालीस वोल्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सिंगल फेज सर्किट कितने वोल्टेज पर जोड़ा जाता है? तो सिंगल फेज सर्किट कितने वोल्टेज जोड़ा जाता है? ऑप्शन ए, सिंगल फेज में क्या होगा? एक न्यूट्रल और एक फेज। तो सिंगल फेज सर्किट में कितने वोल्टेज पर जोड़ा जाता है? ऑप्शन है 220 वोल्ट, ऑप्शन बी है 320 वोल्ट, ऑप्शन सी है 440 वोल्ट और ऑप्शन डी है 100 वोल्ट। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? एक न्यूट्रल और एक फेस के बीच में कितना वोल्ट के लिए जोड़ा जाता है? तो ये ऑप्शन है 220 वोल्ट। कितना होगा? स्टैंडर्ड वैल्यू 240 वोल्ट है। यदि ऑप्शन में 240 रहेगा तो 240 लगाएंगे, ठीक है। यदि 220 लिखा है तो भी सही है और ऑप्शन में यदि 240 लिखा रहेगा तो हम स्टैंडर्ड वैल्यू 240 लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन वायरिंग कनेक्शन सबसे अधिक सस्ती होती है? Option A tree system, option B distribution board system, option C A और बी दोनों, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। ये डिस्ट्रीब्यूशन, इलेक्ट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन का क्वेश्चन है ये। तो कौन सी वायरिंग का कनेक्शन सबसे अधिक सस्ता होता है? इसका राइट आंसर क्या होगा? फोर का ऑप्शन ए ट्री सिस्टम। जो ट्री सिस्टम होता है इसका वायरिंग कनेक्शन बहुत आसान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किसी भी वायरिंग के प्रयोग को जानने के लिए किन बातों पर ध्यान देना चाहिए? ऑप्शन ए टिकाऊपन, ऑप्शन बी सुरक्षा, ऑप्शन सी मूल्य या ऑप्शन बी ये सभी सत्य हैं। तो कोई भी वायरिंग यदि आप करते हैं, घरों पे वायरिंग करते हैं, तो आपका टिकाऊपन भी होना चाहिए, सुरक्षा भी होना चाहिए और मूल्य में निर्धारित होना चाहिए, मतलब ज़्यादा एक्स्ट्रा कॉस्ट नहीं होना चाहिए। इसीलिए इसका राइट आंसर क्या होगा? Option D. नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। किसी भी वायरिंग के प्रकार को सोचने के लिए निम्नलिखित में किन बातों पर ध्यान देना चाहिए? तो कोई भी वायरिंग, किसी प्रकार के वायरिंग को सोचने के लिए ऑप्शन ए है एसेबिलिटी, एसेसिबिलिटी, ऑप्शन बी है दिखावट, ऑप्शन सी है मूल्य या ऑप्शन डी ये सभी सत्य हैं। तो कोई भी वायरिंग है उसके बारे में सोचने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? एसेसिबिलिटी भी देखना पड़ेगा, दिखावट भी देखना पड़ेगा और मूल्य भी देखना पड़ेगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का ये सभी सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन अधिक समय तक चलती है? Option A cleat wiring, option B casing capping wiring, option C है ए तथा बी दोनों या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो सबसे अधिक लॉन्ग लाइफ कौन से वायरिंग की है ये हमें पता करना है। तो ऑप्शन इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, जो केसिंग कैपिंग वायरिंग होती है, एक केसिंग बनी होगी और उसके ऊपर एक पट्टी होगी केपिंग, तो ये होगी केपिंग और ये अंदर की जो होगी ये केसिंग होगी। तो केसिंग कैपिंग वायरिंग जो है ये काफ़ी दिनों तक चलती है और इसकी सर्विस अधिक है, अधिक समय तक चलती है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी सस्ती वायरिंग है? Option A cleat wiring, option B casing capping wiring, option B A और बी दोनों, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सबसे सस्ती वायरिंग का हमें पता करना है। सस्ती वायरिंग इन चारों ऑप्शन में से सबसे सस्ती वायरिंग कौन सी होती है? तो सबसे सस्ती वायरिंग जो होती है ये क्लीट वायरिंग होती है, क्योंकि क्लीट वायरिंग होती है ये ओपन होती है, ऊपर ऊपर क्लीट लगाया जाता है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित में से किस वायरिंग की दक्षता सबसे अधिक होती है? Option A casing capping wiring, option B cleat wiring, option C है ए और तीन बी तथा दोनों, और ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन ए, जो केसिंग कैपिंग वायरिंग होती है, आपने देखे होंगे एक पीवीसी केसिंग कैपिंग होती है, पीवीसी केसिंग कैपिंग वायरिंग, और एक होती है कंड्यूट केसिंग कैपिंग वायरिंग होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
सुंदर वायरिंग है, इनमें से कौन सी वायरिंग सबसे सुंदर होती है? तो ऑप्शन है क्लीट वायरिंग, ऑप्शन बी है casing capping wiring, option C है ए तथा बी दोनों, ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सबसे सुंदर जो वायरिंग होती है वो वायरिंग कौन सी होती है? ये इसमें सबसे सुंदर वायरिंग होती है केसिंग केपिंग वायरिंग होती है। जो पीवीसी केसिंग केपिंग वायरिंग होती है सबसे सुंदर वायरिंग होती है और ये दिखने में भी अच्छी है, चौड़ी पट्टी होती है और दिखने में भी अच्छी होती है। ये एक पीवीसी केसिंग केपिंग होती है और दूसरी होती है एक वुडन केसिंग केपिंग। जो ओल्ड समय में चलती थी तो वो वुडन मतलब लकड़ी की केसिंग केपिंग चलती थी, लेकिन वर्तमान समय में अब चलती है पीवीसी केसिंग केपिंग वायरिंग और ये सुंदर भी होती है दिखने में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस वायरिंग में टीक की लकड़ी की पट्टियों का प्रयोग किया जाता है? तो पहले के समय में जो टीक की लकड़ी का प्रयोग किया जाता था तो ऑप्शन ए है क्लीट वायरिंग, ऑप्शन बी है casing capping wiring, option C है सीटीएस या टीआरएस वायरिंग, या ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन बी, टीक की लकड़ी की पट्टियों का उपयोग केसिंग केपिंग वायरिंग में किया जाता था। जैसे उपरोक्त क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर टेन में मैंने बताया, ये जो केसिंग केपिंग वायरिंग है ये दो प्रकार की होती है। केसिंग केपिंग वायरिंग कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की। कौन कौन सी? एक पीवीसी केसिंग केपिंग और एक होती है वुडन केसिंग केपिंग, वुडन। तो ये जो मतलब वुडन यानी होती है लकड़ी, तो लकड़ी की बनी हुई ये जो टीक की लकड़ी की पट्टी बनाई जाती थी और उसके ऊपर उसके अंदर स्लॉट बनाए जाते थे और उसमें वायरिंग की जाती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, टी कनेक्शन विधि के लिए कौन सही है? ऑप्शन ए, इसमें कम पावर खर्च होता है। ऑप्शन बी, यह देखने में सुंदर लगता है। ऑप्शन सी, इसमें तार कम खर्च होती है। या ऑप्शन डी, यह सभी सही है। तो टी कनेक्शन हमें करना है, तो टी कनेक्शन करने के लिए इसमें सबसे अच्छा क्वेश्चन जो है इसका आंसर क्या होगा? सभी सही है, क्योंकि टी कनेक्शन करने के लिए इसमें कम पावर खर्च होती है, टी कनेक्शन में दिखने में सुंदर लगता है और इसमें तार भी कम खर्च होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से सर्वोत्तम सुचालक पदार्थ है, इनमें से सबसे सुचालक पदार्थ कौन सा है? ऑप्शन ए है चीनी मिट्टी, ऑप्शन बी है रेजिन, ऑप्शन सी है ग्रेफाइट या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ग्रेफाइट, क्योंकि ग्रेफाइट क्या होता है? विद्युत का सुचालक होता है। कब? जब इसका टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये सुचालक हो जाएगा, मतलब इसमें कंडक्टिंग होने लगेगी, और जब ये नॉर्मल टेम्परेचर में रहेगा तो ये क्या हो जाएगा? विद्युत का कुचालक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मैं आशा करता हूं दोस्तों कि मेरा वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा। सभी स्टूडेंट्स, यदि आपको पसंद आ रहा है तो कमेंट्स करिए और लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किसी केबल की धारा वहन क्षमता इसके चालक की किस पर निर्भर करती है? तो ऑप्शन ए लंबाई पर, ऑप्शन बी चौड़ाई पर, ऑप्शन सी है प्रच्छेदी क्षेत्रफल पर, या इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर जो 14 है उसका जो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, जो है प्रच्छेदी क्षेत्रफल जो होता है, किसी भी केबल की धारा वहन करने की जो क्षमता होती है, उसकी जो कैपेसिटी होती है, करंट कैरिंग कैपेसिटी, ये कंडक्टर के क्रॉस सेक्शन एरिया जिसे प्रच्छेदी क्षेत्रफल कहते हैं, तो क्रॉस सेक्शन एरिया पर डिपेंड करता है, मतलब कंडक्टर की मोटाई पर डिपेंड करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सात बटे पच्चीस केबल का अर्थ क्या है? ऑप्शन ए पच्चीस एस डब्ल्यू जी के सात तार, ऑप्शन बी है सात एस डब्ल्यू जी के पच्चीस तार, ऑप्शन सी है सात बटे बीस एस डब्ल्यू जी के सात तार, या ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 15 का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? ऑप्शन ए। क्या होगा? सात बटे पच्चीस लिखा हुआ है, तो इसमें क्या होगा? पच्चीस क्या होगा? एस डब्ल्यू जी, और तार कितने होंगे? ये तार होगा सात तार और के पच्चीस एस डब्ल्यू जी, मतलब पच्चीस एस डब्ल्यू जी मोटाई का उसके अंदर कितने होंगे? सात तार होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ये इसे याद रखना बहुत जरूरी है क्योंकि ये पूछा जाता है एग्जाम में, आईएमपी क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से कौन चालक है? Option A Bakelite, option B लकड़ी, ऑप्शन सी लोहा, ऑप्शन डी रबर। तो कंडक्टिंग मटेरियल कौन सा है इनमें से? तो बेकेलाइट तो है नहीं, लकड़ी भी नहीं है, रबर भी नहीं है, तो क्या हो जाएगा? आयरन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अधिकतम वोल्टेज जिसे मध्यम वोल्टेज ग्रेड के बीच सहन कर सकता है वो कौन सा होगा? मतलब अधिकतम वोल्टेज जिसे मध्यम वोल्टेज ग्रेड के बीच सहन कर सकता है, मध्यम ग्रेड वोल्टेज, तो मैक्सिमम वोल्टेज कौन सा होगा? 1000 वोल्ट, ऑप्शन बी सात सौ पचासी वोल्ट, ऑप्शन सी है 650 वोल्ट, या ऑप्शन डी 950 वोल्ट। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, क्योंकि अधिकतम जिसे मध्यम वोल्टेज ग्रेड में के बीच सहन कर सकता है वो है 650 वोल्ट। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Option C. Option C is an right answer. Next question देखेंगे, क्या कारण है कि थ्री पिन प्लग में अर्थिंग पिन को मोटा करते हैं? ये जनरल क्वेश्चन है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए पिनों में भिन्नता दिखाई दे, ऑप्शन बी अधिक क्षरण धारा वहन कर सके, या option C plug top socket में भली प्रकार फिट हो सके, या ऑप्शन डी प्लग की मजबूती बनी रहे। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। क्या हो जाएगा? अधिक क्षरण धारा वहन कर सके। Option B is an right answer. अधिक धारा जो है वो क्षरण वहन कर सके, इसीलिए इसका जो प्लग का जो अर्थिंग पिन होता है वो मोटा बना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। सामान्यतः किस स्विच द्वारा थ्री फेज लाइन में परिपथ को ऑन ऑफ किया जाता है? ऑप्शन ए है टीपीआईसी स्विच, ऑप्शन बी है तीन टम्बलर स्विच, ऑप्शन सी है आईसीडीपी स्विच, या ऑप्शन डी है पेंडेंट स्विच। तो थ्री फेज लाइन की बात की जा रही है और थ्री फेज लाइन में सर्किट को ऑन ऑफ करना है हमें, तो इसमें हमें क्या लगाना चाहिए? इनमें से राइट आंसर का क्या होगा? तो इसमें क्या होगा राइट आंसर? आईसीटीपी या टीपीआईसी स्विच लिखा हुआ है, टीपीआईसी स्विच, क्योंकि ये ट्रिपल पोल हो गया आपका, टी से ट्रिपल पोल, आयरन क्लैड, तो iron clad triple pole switch, इसे आईसीटीपी स्विच भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कहां पर लघु परिपथ वियोजक का प्रयोग आवश्यक है? लघु परिपथ वियोजक मतलब कि शॉर्ट सर्किट ओपन करने वाला, उसे अलग अलग करने वाला। तो मोटर GENERATOR की वायरिंग में, ऑप्शन बी टेस्टिंग बोर्ड की वायरिंग में, और ऑप्शन सी है भवन के प्रत्येक कक्ष की वायरिंग में, या ऑप्शन डी है मोबाइल फ़ोन में। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, भवन के प्रत्येक कक्ष में वायरिंग करने में लघु परिपथ वियोजक का यूज़ किया जाता है और ये पाँच एम्पियर से छः एम्पियर तक के लिए डिज़ाइन किया जाता है। जनरली यदि घरों में प्रत्येक भवन के कक्ष में वायरिंग करते हैं तो हमें पाँच से छः एम्पियर की फ्यूज़, जिसे आप किटकेट फ्यूज़ कहते हैं, फ्यूज़ का यूज़ करते हैं, किटकेट फ्यूज़, ये परिपथ यूज का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन तांबे का प्रतिरोध है? ऑप्शन ए है seven point five into ten to the power minus seven ohm metre, option B है seven point five into ten to the power minus three ohm metre, option C है one point seven two into ten to the power minus eight ohm metre, या ऑप्शन डी है three point five into ten to the power minus nine ohm metre है। तो इसमें जो तांबे का जो प्रतिरोध है कितना है, ये एग्जैक्ट मान है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा जाता है। तो तांबे का जो रेजिस्टेंस है, कॉपर का resistance one point seven two into ten to the power minus eight ohm metre होता है।
इसे याद करना ही पड़ेगा, it's very important. Next question देखेंगे, निम्न में से कौन पीतल में तांबे तथा जस्ते का प्रतिशत दर्शाया जाता है? देखो पीतल जो है वो किस किस का कॉम्बो है, कॉपर का प्लस जस्ते का, तो दोनों का कॉम्बिनेशन है तांबे और जस्ते का, तो इसमें किस किस की मात्रा कितनी होती है? ऑप्शन ए है साठ परसेंट तांबा चालीस परसेंट जस्ता, ऑप्शन बी है सड़सठ परसेंट तांबा तैंतीस परसेंट जस्ता, या ऑप्शन सी है बीस परसेंट तांबा या अस्सी परसेंट जस्ता, या ऑप्शन डी है चालीस परसेंट तांबा या साठ परसेंट जस्ता। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, इसमें सिक्सटी सेवन परसेंट जो है वो कॉपर होता है, तांबा, और उसके बाद थर्टी थ्री परसेंट जो है यह होता है जस्ता, तब कहीं जाके पीतल का टोटल कॉम्बिनेशन बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अर्धचालक के परमाणु के अंतिम कक्ष में इलेक्ट्रॉन्स की संख्या होती है। Option A eight, option B one, option C six, option D one four. तो यहाँ पर किसकी बात की जा रही है? सेमीकंडक्टर के परमाणु के अंतिम कक्ष की बात की जा रही है और इलेक्ट्रॉन्स की संख्या कितनी होगी? तो ये एक कक्ष हो गया, ये दूसरा कक्ष हो गया, ये तीसरा कक्ष हो गया। तो इसके ये जो लास्ट वाला कक्ष है इसमें पूछा गया इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होगी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, कोई बताएगा? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, क्योंकि अंतिम कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होगी? फोर होगी। तो इसमें सेमीकंडक्टर में जो है वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो होते हैं इक्वल फोर होते हैं। वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? फोर होंगे, ठीक है। और कंडक्टर में जो होते हैं वो valence electron less than four होते हैं। इंसुलेटर में valence electron greater than four होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कहां पर नाइक्रोम का प्रयोग होता है? ऑप्शन ए कम्यूटेटर में, ऑप्शन बी बल्ब में, ऑप्शन सी वैद्युत मशीनों के ब्रश में, या ऑप्शन डी हीटर एलिमेंट में। तो नाइक्रोम की बात की जा रही है, नाइक्रोम में क्या होता है? Nickel plus chromium, nickel plus chromium का कॉम्बिनेशन नाइक्रोम होता है। तो इसमें उपयोग क्या कहाँ किया जाता है नाइक्रोम का? इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन डी हीटिंग एलिमेंट में, हीटर जो बनाते हैं उसमें नाइक्रोम का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किससे इंसुलेटर बनाए जाते हैं? ऑप्शन ए रबर से, ऑप्शन बी लकड़ी से, ऑप्शन सी पोर्सलिन से, ऑप्शन डी बैकलाइट से। तो इसमें इंसुलेटर किसके बनाए जाते हैं? इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी पोर्सलिन से। पोर्सलिन के क्या बनाए जाते हैं? इंसुलेटर बनाए जाते हैं, जो बड़े बड़े टावर में जो यूज़ किए जाते हैं। आपने देखा होगा इस टाइप से लड़ी टाइप की बनी रहती है और यहाँ पर वायर रहता है, तो इस टाइप से पोर्सलिन के बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किस गुणवत्ता का एस्बेस्टस होते हैं? ऑप्शन ए ध्वनिरोधी, ऑप्शन बी नमीरोधी, ऑप्शन सी अग्निरोधी या ऑप्शन डी रुद्ररूपी। तो किस गुणवत्ता का एस्बेस्टस सबसे अच्छा होता है? 26 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी अग्निरोधी, क्योंकि ये क्या होता है, जलने से सुरक्षा प्रदान करता है। और एस्बेस्टस सीट को इलेक्ट्रिक प्रेस जो है, इलेक्ट्रिक प्रेस, तो इलेक्ट्रिक प्रेस के अंदर एस्बेस्टस सीट का यूज़ किया जाता है ताकि अग्निरोधी बना रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से माइका का परावैद्युत सामर्थ्य क्या होगा, कितना दर्शाया जाता है? ऑप्शन ए है two to four K V per M M या सत्तर से अस्सी के वी पर एम एम, या सी है तीन से दस एम के वी पर एम एम, या ऑप्शन डी है बीस से चालीस के वी पर एम एम। तो यहाँ पर जो माइका है, माइका का डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ हमें बताना है, तो ऑप्शन इसका डी है, कितना होता है, बीस से चालीस के वी पर एम एम। तो बीस से चालीस के वी पर एम एम होता है किसका, माइका का पराविद्युत सामर्थ्य। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कहाँ पर घरेलू वायरिंग में पोर्सिलिन का प्रयोग होता है? तो ऑप्शन ए तारों में, ऑप्शन बी है स्विच बोर्ड में, ऑप्शन सी है कटआउट में, ऑप्शन डी है बल्ब होल्डर में। तो घरेलू वायरिंग में पोर्सिलिन का जो हम यूज़ करते हैं, इस ये कहाँ करते हैं? कटआउट बांधने में। कट काट कटआउट मतलब कि होता है जो आप फ्यूज़ यूज़ करते हैं, जैसे कि किटकेट, किटकेट जो फ्यूज़ यूज़ करते हैं आप, ये किसके बने होते हैं? पोर्सलिन के। पोर्सलिन क्या है? चीनी मिट्टी, चीनी मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कितने वोल्टेज तक हम मध्यम वोल्टेज ग्रेड केबल का प्रयोग कर सकते हैं? ये केबल से क्वेश्चन है मध्यम ग्रेड का। तो कितने वोल्टेज तक? ऑप्शन ए है इलेवन के वी, ऑप्शन बी है नौ सौ पचास के वी, ऑप्शन सी है छः सौ पचास के वी या ऑप्शन डी है एक हज़ार के वी. यहाँ पर बात की जा रही है मध्यम ग्रेड वोल्टेज के लिए, मतलब कि न ज़्यादा न कम। तो मध्यम ग्रेड का जो केबल होगा वो राइट आंसर उसका क्या होगा? ऑप्शन सी 650 वोल्ट।
650 वोल्ट का जो है वो मध्यम ग्रेड वोल्टेज कहलाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नर्म सोल्डर जिसे इलेक्ट्रॉनिक परिपथों को सोल्डर करने में प्रयोग किया जाता है, इसमें धातुओं का प्रतिशत कितना होता है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। ऑप्शन ए ट्वेंटी परसेंट सीसा तथा एट्टी परसेंट टीन, ऑप्शन बी है नाइन्टी परसेंट सीसा तथा दस परसेंट टीन, ऑप्शन सी है साठ परसेंट सीसा तथा चालीस परसेंट टीन, या ऑप्शन डी है अस्सी परसेंट सीसा तथा बीस परसेंट टीन। तो हमें इतना तो पता चलेगा कि ये टीन और सीसा का बना होता है, सीसा और टीन का बना होता है सोल्डरिंग आयरन जो यूज़ करते हैं सोल्डर का प्रयोग। अब इसमें किसका परसेंट कितना है हमें ये पता रहना चाहिए। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, साठ परसेंट सीसा और बीस परसेंट टीन होगा इसमें। तो साठ परसेंट मतलब सीसा कितना साठ और टीन कितना होगा बीस, चालीस परसेंट। टीन कितना होगा चालीस परसेंट, साठ परसेंट और चालीस परसेंट, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। एल्युमिनियम के जोड़ पर सोल्डरिंग के लिए प्रयोग करते हैं। ऑप्शन ए है अल्फा बी, अल्फा ई या अल्फा जी या अल्फा सी। तो एल्युमिनियम ज्वाइंट हमें करना है, तो एल्युमिनियम ज्वाइंट में सोल्डरिंग के रूप में हमें किसका प्रयोग करते हैं हम? तो इसका राइट आंसर होगा अल्फा जी, अल्फा जी। तो अल्फा जी का प्रयोग करते हैं एल्युमिनियम के ज्वाइंट के लिए। एल्युमिनियम ज्वाइंट के लिए क्या यूज करते हैं? अल्फा जी का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कौन से पदार्थ से वायर वाउंड प्रतिरोध तैयार किया जाता है? वायर वाउंड प्रतिरोध, तो ऑप्शन ए है तांबा, ऑप्शन बी है चांदी, ऑप्शन सी है कार्बन, ऑप्शन डी है टंगस्टन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, टंगस्टन से वायर वाउंड प्रतिरोध तैयार किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कौन से प्रतिरोध पंखों के रेगुलेटर में प्रयोग होता है? कौन सा प्रतिरोध यूज करते हैं फैन रेगुलेटर में? ऑप्शन ए है वायर वाउंड प्रतिरोध, ऑप्शन बी है कार्बन फिल्म प्रतिरोध, ऑप्शन सी है धातुई प्रतिरोध या ऑप्शन डी है कार्बन कंपोजिशन प्रतिरोध। तो हम क्या करते हैं, जो है पंखों के रेगुलेटर में जो यूज़ करते हैं वो कौन सा प्रतिरोध हम यूज़ करते हैं? इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी कार्बन फिल्म प्रतिरोध। हम पंखों के रेगुलेटर में जो यूज़ करते हैं वो कार्बन फिल्म रेजिस्टेंस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कौन सा प्रतिरोध टीवी के वॉल्यूम कंट्रोल में प्रयोग करते हैं?
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा प्रतिरोध टीवी के वॉल्यूम कंट्रोल में प्रयोग करते हैं? टीवी के वॉल्यूम कंट्रोल में जो यूज़ किया जाता है वो कौन सा रेजिस्टेंस होता है? ऑप्शन ए है carbon film resistance, option B है परिवर्ती रेजिस्टेंस या प्रतिरोध, ऑप्शन सी है स्थिर प्रतिरोध या ऑप्शन डी है धातुई प्रतिरोध। जो टीवी के वॉल्यूम कंट्रोल के लिए हम रेजिस्टेंस यूज़ करते हैं जिससे वॉल्यूम कम ज़्यादा किया जाता है, तो उसमें कौन सा रेजिस्टेंस यूज़ किया जाता है? तो उसका है राइट आंसर ऑप्शन बी है, वो होता है वेरिएबल रेजिस्टेंस। परिवर्ती प्रतिरोध का यूज़ करके आपने देखे हुआ एक छोटा सा बटन होता है घूमने वाला, इसे हम इससे घुमा के रेजिस्टेंस जो है उससे कम ज़्यादा होता है और उसी से वॉल्यूम कंट्रोल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, विद्युत भट्टियों के तापक्रम नियंत्रण के लिए कौन सा प्रतिरोध प्रयोग करते हैं? Option A F T R, option B N T C, option C है वी डी आर या ऑप्शन डी है एल डी आर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी होगा इसका एन टी सी रेजिस्टेंस, क्योंकि विद्युत भट्टियों में जो टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए जो रेजिस्टेंस यूज़ किया जाता है वो एन टी सी रेजिस्टेंस होता है। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आया हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कौन सा प्रतिरोध स्वचालित स्ट्रीट लाइट में लगाए जाते हैं? तो स्ट्रीट लाइट में आपने देखा होगा ऑटोमेटिक ऑन ऑफ हो जाता है, नाइट होगा तो ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा और डे होगा तो ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है। तो ऑप्शन ए है L D R, option B है V D R, option C है धातुई प्रतिरोध या ऑप्शन डी है एन टी सी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Option A L D R, light detecting resistor या लाइट डिटेक्टेड रजिस्टर होता है, ये लाइट को डिटेक्ट करता है और ऑफ कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पाँच किलो ओम कार्बन प्रतिरोध का कलर कोड कैसा होगा? तो फाइव किलो ओम की बात की जा रही है, फाइव किलो ओम, किलो में कितना होता है? Ten to the power three होता है ये किलो के लिए। तो इसका जब इसे कलर कोडिंग से निकालेंगे आप हम, B B Roy Great Britain, इसकी कलर कोडिंग है बी बी, इसकी कलर कोडिंग है B B Roy Great Britain very good wife. तो ये हो जाएगा ज़ीरो से one two three four five six seven eight और ये नाइन। तो इस टाइप से इसकी कलर कोडिंग हो जाएगी, उससे कलर कोडिंग से आप निकाल सकते हैं। ये इसका फार्मूला या ट्रिक बोल सकते हैं हम। तो इसका राइट आंसर क्या होगा थर्टी सेवन का? Option B is in right answer, हरा, काला और लाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सिल्वर रंग का टॉलरेंस होता है? Option A twenty percent, silver की बात की जा रही है, सिल्वर चांदी इसकी बात की जा रही है, चांदी की twenty percent, eight percent, ten percent या फाइव परसेंट। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Option C ten percent. Silver का टॉलरेंस कितना होता है? प्लस माइनस टेन परसेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सुचा कुचालक पदार्थों का प्रतिरोध है? ऑप्शन ए शून्य, ऑप्शन बी मध्यम, ऑप्शन सी उच्च और ऑप्शन डी का है अति उच्च। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन डी अति उच्च। सिल्वर का जो टॉलरेंस है इसमें मैंने बताया था प्लस माइनस टेन होता है परसेंट, गोल्डन का होता है प्लस माइनस फाइव परसेंट और जिसमें कोई कलर नहीं होता, नो कलर का होता है plus minus twenty percent. Next question देखेंगे, प्लास्टिक कैसा कुचालक है? ऑप्शन ए अकार्बनिक, ऑप्शन बी है द्रव, ऑप्शन सी है गैस, ऑप्शन डी है कार्बनिक। तो प्लास्टिक कैसा कुचालक है? कार्बनिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कहाँ अभ्रक का प्रयोग होता है? ऑप्शन ए वाइंडिंग में, ऑप्शन बी डीसी वाई मशीन में, या ऑप्शन सी कूलर में, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? फोर्टी वन का ऑप्शन बी डीसी मशीन में, क्योंकि माइका का जो यूज़ होता है वो डीसी मशीन में यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से कौन कांच का मुख्य घटक है? कांच का मेन कंपोनेंट जो है वो पारा होगा या चूना पत्थर होगा या ऑप्शन सी सिलिका होगा या ऑप्शन डी बोरान ऑक्साइड होगा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी सिलिका, क्योंकि कांच में क्या होता है? सिलिका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दस्ताने जो विद्युत शॉक से सुरक्षा प्रदान करने के प्रयोग होते हैं वो किसके बने होते हैं? ऑप्शन ए सिलिकॉन के, ऑप्शन बी लोहे के, ऑप्शन सी रबर के, ऑप्शन डी कांच के। तो इसका राइट आंसर होगा जो दस्ताने विद्युत शॉक से सुरक्षा प्रदान करने के लिए जो इलेक्ट्रीशियन यूज किया जाता है उसका राइट आंसर क्या होगा? रबर के बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, इनमें से कौन विद्युत रोधी तेल की परावैद्युत सामर्थ्य दर्शाता है? जो ट्रांसफार्मर में भी यूज किया जाता है विद्युत रोधी तेल, उसकी बात की जा रही है। तो इसका होता है two to three K V per M M या seventy to eighty K V per M M, क्योंकि परावैद्युत सामर्थ्य डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ की बात की जा रही है यहाँ पे। यहाँ ऑप्शन सी है thirty to forty K V per M M या ऑप्शन डी है सेवन से टेन के वी पर एम एम। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी तीस से चालीस के वी पर एम एम विद्युत रोधी तेल की परावैद्युत सामर्थ्य होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कौन से होल्डर का प्रयोग किसी स्थान पर लैंप को लटकाने के लिए किया जाता है? ऑप्शन ए हमें क्या होल्डर को लटकाना है लैंप, ठीक है, लगाने के लिए। तो ऑप्शन ए है बैटन होल्डर, ऑप्शन बी है स्क्रू लैंप होल्डर, या ऑप्शन सी है पेंडेंट होल्डर, या ऑप्शन डी है लेटून होल्डर। तो इसमें जो यूज़ करेंगे हम ऑप्शन सी पेंडेंट होल्डर जो है जिसे लटकाया जाता है किसी भी स्थान पर, ये पेंडेंट होल्डर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, स्विच की विशेषताओं के लिए आवश्यक है। ऑप्शन ए है वोल्टेज, ऑप्शन बी धारा क्षमता, ऑप्शन सी स्विच का प्रकार, या ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी, क्योंकि स्विच की जो विशिष्टता होना चाहिए वो वोल्टेज सहन करने वाला भी होना चाहिए, धारा क्षमता भी सहन करने वाला चाहिए, और स्विच का प्रकार भी होना चाहिए, और उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, 200 वाट से अधिक के लैंपों में प्रयोग करते हैं। 200 वाट का lamp, option A pendant holder, option B स्थायी holder, option C addition screw holder, या ऑप्शन डी बैटन होल्डर। अब हमें 200 वाट से अधिक का लैंप यूज़ करना है तो उसको, उसका होल्डर कैसा होना चाहिए, इसकी बात की जा रही तो ये ऑप्शन सी होगा इसमें एडिशन स्क्रू होल्डर, क्योंकि स्क्रू वाले होल्डर होना चाहिए और ये आ, मेटल के बने होते हैं, प्लास्टिक के बने नहीं होते, मेटल के बने होते हैं addition screw holder. Next question देखेंगे, निम्न में से किसके लिए सीलिंग रोज का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए पंखों के लिए, ऑप्शन बी विद्युत इस्त्री के लिए, या ऑप्शन सी गीजर के लिए, या ऑप्शन डी फ्रिज के लिए। तो मुझे पता है आपको सभी को इसका आंसर पता है, ये पंखों के लिए यूज़ किया जाता है। 48 का आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किसका प्रयोग होल्डर या सॉकेट से अतिरिक्त कनेक्शन के लिए किया जाता है? ऑप्शन है A bulb, option B disc, option C ceiling rose, या ऑप्शन डी एडाप्टर। तो किसका प्रयोग होल्डर या सॉकेट में अधिक मतलब अतिरिक्त कनेक्शन, एक्स्ट्रा कनेक्शन के लिए यूज़ करते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी एडाप्टर का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्या कारण है कि थ्री पिन सॉकेट में अर्थ पिन मोटा रखा जाता है? Option A, option B, option C, कौन सा ऑप्शन इसका राइट होगा? तो इसका होगा प्रतिरोध को घटाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। सो, दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा आशा करता हूँ। Thank you so much.